हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, बजट का सीजन आने वाला है या फिर यूँ कहें कि चल रहा है, तो आपको एग्री के जो स्टॉक हैं उस पर ज़्यादा फोकस करना चाहिए, क्योंकि सरकार हमेशा जो है कि एग्रीकल्चर से रिलेटेड कुछ ना कुछ अनाउंस करती रहती है। तो ऐसे में आपको लो पी स्टॉक ढूंढना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है और ऐसे स्टॉक जो कि भविष्य में भी सस्टेन कर सकें। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बेस्ट एग्रो लाइफ लिमिटेड के बारे में। हालांकि मैं इस पर पहले भी वीडियो बना चुका हूं, लेकिन अभी ये एक अच्छे वैल्यूएशन पे हमें दिखाई पड़ रहा है, इसलिए मैं इस स्टॉक को आपके साथ साझा कर रहा हूं। दोस्तों, आप देखेंगे कि अभी फ़िलहाल में 2000 करोड़ से कम का मार्केट कैप भी रख रहा है और 806 के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। यहाँ पे आप देखेंगे कि बावन वीक का लो 780 है, यानी इसी के आसपास यह ट्रेड कर रहा है। आप देखेंगे कि इसका जो बुक वैल्यू है दो सौ अंठानवे रुपये, इंट्रिंसिक वैल्यू चौबीस सौ पंचानवे रुपये है। दोस्तों, एक बात मैं आपको बता दूं कि मार्केट अभी अपने ऑल टाइम हाई पे चल रहा है। हालांकि सरकार बनने के चांसेस पूरे बीजेपी की है, लेकिन अगर थोड़ा बहुत भी इधर उधर होता है तो मार्केट में एक भारी करेक्शन देखने को मिल सकता है। दोस्तों, सरकार बनने के बाद ज़रूर करेक्शन होगा, बने या ना बने करेक्शन तो लाजमी है, क्योंकि मार्केट जो है कि लगातार बढ़ती गई है कोरोना के बाद से, और अभी फ़िलहाल में बाईस हज़ार को टच करने वाली है और यह सोमवार को बाईस हज़ार भी क्रॉस करने वाली है। यहाँ पे देख सकते हैं कि आर ओ सी थर्टी फोर का है और आर ओ ई फोर्टी फोर का है। यहाँ पे आप देखेंगे कि जो फेस वैल्यू है दस है, यानी अगर हम पी रेशियो के हिसाब से बात करें तो स्टॉक अभी काफ़ी ज़्यादा सस्ता है और पेग रेशियो के हिसाब से भी यह स्टॉक काफ़ी ज़्यादा अंडर वैल्यूड है। अब हम देखेंगे कंपनी के रिजल्ट को। यहाँ पे हम आ गए हैं दोस्तों रिजल्ट पे, यानी फंडामेंटल को चेक करेंगे। यहाँ पे आप देखेंगे कि जो सेल्स थी मार्च 18 में कितनी थी दोस्तों, तो 20 करोड़ थी, और अभी कितनी सेल्स देखने को मिल रही है तो 811 करोड़ की सेल्स देखने को मिल रही है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि कितना ज़्यादा का बढ़ोतरी देखने को मिल रहा है। अगर हम वही नेट प्रॉफिट की बात कर ले तो नेट प्रॉफिट कभी माइनस चार करोड़ हुआ करता था, आज पंचानवे करोड़ है। मार्च तेईस में आप देखोगे यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि दो सौ चौवन करोड़ की सेल्स थी, लेकिन इस समय कंपनी का जो एक्सपेंसेस है, जो मटेरियल का एक्सपेंसेस है, वो काफ़ी ज़्यादा हाई पे था और इस समय कंपनी का जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है काफ़ी ज़्यादा गिर गया था, जिसके कारण कि कोई भी नेट प्रॉफिट देखने को नहीं मिला, बल्कि माइनस आठ करोड़ का नुकसान ही हुआ।
यहाँ पे आप देख सकते हो। तो दोस्तों ये तो रहा क्वार्टरली रिजल्ट, जैसा कि मैंने आपको दिखा दिया। अभी हम एनुअली रिजल्ट पे चलेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मार्च 17 में 127 करोड़ की सेल्स हुआ करती थी, जो कि अभी फ़िलहाल में बढ़ के 1746 करोड़ है और टीटीएम में आपको 2005 करोड़ की सेल्स देखने को मिलेगी। लेकिन वहीं नेट प्रॉफिट की बात कर लें तो नेट प्रॉफिट आपको एक सौ बानवे करोड़ होता हुआ दिखाई पड़ेगा, जीरो से एक सौ बानवे करोड़, जो कि बहुत बड़ी अच्छी प्रोग्रेस किसी भी कंपनी के लिए, किसी भी स्टॉक के लिए साबित हो जाता है। दोस्तों अब हम बात करेंगे कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में। यहाँ पे आप देखिए कि जो प्रमोटर हैं उनके पास 40% की होल्डिंग हुआ करती थी मार्च 21 में, अभी फ़िलहाल में 50% की होल्डिंग है। यानी लगातार जो प्रमोटर हैं अपने स्टेक को बढ़ा रहे हैं। हम ईयरली होल्डिंग में देखेंगे तो आपको चीज़ें बेहतरीन ढंग से समझ में आएगी। यहाँ पे आप देखिए कि मार्च 17 में 9% की होल्डिंग थी, फिर 18 में 9%, उसके बाद 5% तक होल्डिंग मार्च 20 तक थी इस कंपनी में। लेकिन अब इसके बाद जो प्रमोटर हैं इन्होंने अपनी होल्डिंग को इंक्रीज किया। होल्डिंग को इंक्रीज कैसे किया अभी हम आपको दिखाते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि प्रमोटर में कुछ नए लोग शामिल हुए हैं। यहाँ पे आप देखिए वंदाना अलवदी, इनके पास 28% का स्टेक आ गया, और विमल कुमार जो कि इसके नए प्रमोटर साबित हुए इस कंपनी के, इन लोगों ने इस कंपनी में अपना स्टेक बढ़ाया और कंपनी में अच्छा काम किया। दोस्तों अब हम देखेंगे कंपनी के बिजनेस मॉडल को। आपने देख लिया कंपनी का क्या हाल है। अब हम पीयर ग्रुप को एक बार देखते हैं, फिर उसके बाद कुछ और चीज़ों को देखेंगे। पीयर ग्रुप में आप देख सकते हैं कि पीआई इंडस्ट्रीज जैसी कंपनियां हैं, और हमने प्रमोटर में आपको जो हमारे एच एन आई हैं उनको नहीं मैंने आपको दिखाया। एफ I I इसमें 8% के करीब हैं, डी I I भी हैं, लेकिन पब्लिक में अगर हम बात कर लें तो पब्लिक में कौन से निवेशक शामिल हैं अभी आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं राजकुमार जी 7.38% के स्टेक के साथ इस कंपनी में बने हुए हैं। यहाँ पे आपने राजकुमार को देख लिया। उसी के साथ सुमन रानी है 3% के स्टेक के साथ इस कंपनी में है, और सुरेश कुमार इनके पास 2.25 का स्टेक दिखाई पड़ रहा है। दोस्तों ये लोग हैं जो कि, और इसी में एक बड़ा नाम है आशीष कचोलिया जी का। इन्होंने अपने स्टेक को डाइल्यूट किया है 2.25 से 1.36, अब इनका स्टेक इस कंपनी में रह गया है।
तो दोस्तों कुल मिला जुला कर कहें तो अभी यह स्टॉक थोड़ा सा अंडर वैल्यूड है, थोड़ा सा क्या बहुत अंडर वैल्यूड है। और यहाँ पे आप देखेंगे कि जो शेयर होल्डर हैं पाँच सौ तिरासी थे, आज सैंतीस हज़ार के करीब शेयर होल्डर हैं। लेकिन जो प्रमोटर हैं उनके हाथों में अभी होल्डिंग बनी हुई है और लगातार अपने होल्डिंग को इन्होंने इंक्रीज किया है। अब हम इसके बिजनेस को देखेंगे, बेस्ट एग्रो लाइफ के बिजनेस को, इसे समझना हमें काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं कुछ चीज़ें आपको दिखा देता हूँ। जो बेस्ट एग्रो लाइफ लिमिटेड है ये लीडिंग मैन्युफैक्चरर है एग्रोकेमिकल का। जी हाँ दोस्तों, टॉप फाइव एग्रोकेमिकल कंपनियों में ये शामिल है, साथ में फास्टेस्ट ग्रोइंग कंपनी है, ये बात आपको याद रखना चाहिए। दोस्तों सेवेंटी फार्मूलेश फार्मूलेशन बनाती है कंपनी, साथ में इंसेक्टिसाइड, हर्बिसाइड, फंजिसाइड और उसी के साथ प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर भी कंपनी तैयार करती है। तो दोस्तों ये तो देख लिया आपने और कुछ चीज़ें, इसके अलावा मैं कुछ और बता सकता हूँ तो अब आपको बताने की कोशिश करता हूँ। आप प्रोडक्ट पोर्टफोलियो में जैसा कि मैंने बताया पेस्टिसाइड, इंसेक्टिसाइड और फंजिसाइड, हर्बिसाइड, ये सभी चीज़ें कंपनी बनाती है। उसी के साथ जो इसका नया प्रोडक्ट है बी एल, जिसे कि हम बाल कहेंगे, लॉन्च्ड टू प्रोडक्ट फंगिसाइड और उसी के साथ ट्राईफ्लोक्सीट्रोबिन, ये बात आप देख सकते हैं। और टू हर्बिसाइड अजारोपायरोक्सोफोन पचासी परसेंट डब्ल्यू जी के साथ लॉन्च हो रहा है। दोस्तों रेवेन्यू के बारे में बात कर लें तो जेनरिक एग्रोकेमिकल से 45% और हाइब्रिड एग्रोकेमिकल से 55% का रेवेन्यू कंपनी जनरेट कर पाती है और साथ में यह एक्सपोर्ट का भी काम करती है, यानी एक इंटरनेशनल कंपनी है। दोस्तों क्लाइंट कंसंट्रेशन के बारे में बात कर लें तो आपको इससे घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये कंपनी लॉन्ग लास्टिंग कनेक्शन है इनका अन्य कंपनियों के साथ, जैसे कि यूपीएल हो गया, अडामा हो गया, सिंजेंटा हो गया और उसी के साथ गार्दा केमिकल हो गया। इनके साथ 40% का रेवेन्यू इन्हीं लोगों से आता है। यहाँ पे आप देख सकते हो two client best corp science L L P, यहाँ पे आप देख सकते हो ये कंपनी भी मार्केट में लिस्टेड है। कैपेक्स भी कंपनी कर रही है, 200 करोड़ का कैपेक्स है कंपनी का। हम इसके वेबसाइट पे चलेंगे और, और कुछ चीज़ें समझने की कोशिश करेंगे। दोस्तों इस कंपनी के दो सब्सिडरी हैं, यहाँ पे आप देख सकते हो best corp private limited W S और सीडिंग इंडिया प्राइवेट लिमिटेड, ये दोनों ही सब्सिडरी है। यहाँ पे एक बात और है कि इस कंपनी के ऊपर आईटी की रेट पड़ी थी, इसके कारण भी इस स्टॉक में थोड़ा सा धाराशाही होते हुए यह स्टॉक दिखा है तीस नौ दो हज़ार तेईस को। इसी तरह की रेट आपको एक और कंपनी में पड़ती हुई मिली है, लेकिन इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने क्लियर नहीं किया कि ये किस कंपनी के बारे में है। दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ पॉलीकैब इंडिया लिमिटेड की वायर की एक दिग्गज कंपनी। दोस्तों अब हम आ गए हैं इसके वेबसाइट पर। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे बहुत कुछ चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। यहाँ पे कंपनी का मैनेजमेंट वगैरह आप आके ट्रेस कर सकते हो, देख सकते हो कंपनी क्या काम करती है। एक बार हम इसके प्रोडक्ट पोर्टफोलियो पे चलते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो इंसेक्टिसाइड, हर्बिसाइड और फंजीसाइड के साथ साथ प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर या कंपनी बनाती है। जो लोग, जो भाई खेती किसानी से संबंधित होंगे वो इस चीज़ों को बेहतरीन ढंग से समझ पाएंगे। हो सकता है कि जो सरकार किसानों का आय दोगुना करने की सोच रही है तो इस बजट में कुछ अच्छा अनाउंस करे जिससे कि इन कंपनियों को लाभ मिलेगा। तो दोस्तों आने वाले हर बजट में ये कंपनियां फोकस में रहती हैं। आ, यूरिया डाई और जो एग्रो केमिकल से संबंधित कंपनियां होती हैं वो हमेशा फोकस में रहती हैं। आप जाके चार्ट देख लेना। और इस समय जो बेस्ट एग्रो लाइफ का पी है काफ़ी कम है। एक बार मैं आपको चार्ट पे दिखाता हूँ। यहाँ पे हम पी, मीडियन पी ट्रेस करने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 16 का मीडियन पी निकल के आ रहा है। अगर हम यही बात कर ले प्राइस की तो प्राइस भी आप देख पाओगे कि कंपनी का प्राइस अभी फ़िलहाल में 800 के लेवल पे दिखाई पड़ रहा है और ठीक ठीक अपने सपोर्ट एरिया के आसपास है। इसका सपोर्ट दोस्तों यहीं पे है और इससे नीचे यह स्टॉक जाने वाला नहीं है, ये बात आप याद रखना। ये वाला सपोर्ट आप मार्क करके रख लेना, ये 800 का लेवल, इसके नीचे शायद ही जाए। अगर इसके नीचे जाता है तो थोड़ा सा आपको सावधान रहने की ज़रूरत है, लेकिन इसके नीचे ये जाएगा नहीं। तो दोस्तों ये रहा बेस्ट एग्रो लाइफ लिमिटेड के बारे में कुछ सिनेरियो था जो कि मैंने आपके साथ साझा किया। आपको यह स्टॉक कैसा लगता है आप मुझे कमेंट्स करके बता सकते हो। एक बार इसके बैलेंस शीट को आप ज़रूर देखना। यहाँ पे आप देखिए कि जो रिजर्व है कंपनी का 46 से बढ़ के 682 हो गया है और जो बोरोइंग है 595 हो चुकी है। फिक्स्ड एसेट कंपनी लगातार बढ़ाती जा रही है, 19 से बढ़ के फिक्स्ड एसेट 220 करोड़ हो चुका है और लगातार कंपनी सी डब्ल्यू I P यानी एक्सपेंशन कर रही है। तो ये भी बात आपको फोकस में रखना चाहिए। दोस्तों ये रहा है बेस्ट एग्रो लाइफ लिमिटेड के बारे में कुछ बातें जो मैंने आपके साथ साझा किया। यहाँ पे और एक चीज़ मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। कंपनी पाँच वर्षों से जो सेल्स ग्रोथ कर पा रही है 63% का और कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ 157% का है। कंपनी पाँच वर्षों से 132% सी ए जी आर के हिसाब से अपने निवेशकों को मुनाफा कमा के दे रही है, ये बात भी आपको भूलना नहीं है। तो दोस्तों ये रहा बेस्ट एग्रो लाइफ के बारे में कुछ चीज़ें जो।